बड़ी खबर यूपी से जुड़ी हुई प्रदानमंस्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना संकट के बीच उत्तर प्रदेश को बड़ा तोफ़ा देने जा रहे हैं प्रदानमंस्री मोदी 15 जुलाई को प्रदेश के 9 जिलों में मेडिकल कॉलेज का लोकारपन करेंगे यूपी के इतिहास में पहली बार इतनी बड़ी संक्या में मेडिकल कॉलेजों का लोकारपन हो रहा है ये मेडिकल कॉलेज, देवरिया, एटा, फतेपूर, घाजिपूर, हर्दोई, जौनपूर, मिर्जपूर, प्रतापगर, सिधार्थनगर में बनकर तयार हो चुके हैं और इसके साथ ही यूपी में मेडिकल कॉलेजों की संक्या बढ़कर अब 48 हो जाएगी बड़ी खबर आपको बता दे, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी कोरोना के संकट के बीच उत्तर प्रदेश को एक बड़ी सौगात देने जा रहे हैं 15 जुलाई को प्रधान मंत्री मोदी प्रदेश के 9 जिलों में मेडिकल कॉलेज का लोकारपन करेंगे और इस पूरी खबर पर हमारे सायोगी अजीत इस वक्त फून लाइन पर मौजूद है अजीत और क्या जानकारी यूपी वालों के लिए अच्छी खबर प्रधान मंत्री मोदी यूपी को बड़ा तोफ़ा देने जा रहे हैं क्योंकि कोबिट काल में जिस तरह साफ सेवाओं को लेकर बड़े कई सारे सवाल उठे तो यह कहा जा रहा है कि बहतर साफ सेवा उसकी उस बिसा में एक बहुत बड़ा कदम होगा तरह उस्तर प्रधेस के लिए तोफ़ा होगा प्रधेस के नव-जिलो मेडिकल का रहा होगा हुगा जो बणकर तयार हो गए हैं अगर तो प्रवांचल की बात करें तो गाजी पूर है जौन पूर है इसके अलावा गरमद की बात करें तो परताब गाड़ है हर दो है प्रवांचल के पिछले इलाके की बाते हैं तो सिद्धाफ नगर ये नौ जिले हैं जहां पर मेडिकल कॉलेज बन कर तयार हुचके और इसका 15 जुलाई को प्रदानमंत्री वर्चली सरीशे से वहीं दिल्ली से बैठकर इसका लोकारपन करेंगे अब उस्त्रवदेश मeORच मेडिकल कालेज हो जाएगी गर पजयासतर जिले में तालब बड़ अचीवमेंट होता और यही तोचकर उस्तिक स्युक्री ने एक हर जिले मेडिकल करने के लिए बड़ा तोफा 15 जुलाई को प्रदानमंती नरेंद मोदी यूपी को देंगे अधा शुक्री आजीत लालू प्रसाद यादब और राबनी देवी के बड़े